असलाम अलेकुम गाइज वेलकम बेक टू मैं चैनल नेक्स लेवल फूड और आज मैं आ रहे हो मज़ेदार कड़ाई स्टाइल गोबी गोष्ट अगर आपको में रेस्पी पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब पीजिए रेस्पी स्टार्ट करते हैं आदा कप ओई लेंगे इसमें मटन आलेंगे हैं अपस मटन है मटन साथ बना रहे हैं हम कड़ाई स्टाइल में बनाएं को भी गोष्ट बहुत मज़ेगा बनेगा यह हाफ केज हैं अपस मटन है कि डालेंगे इसके अंदर एक प्याज है बारिक स्लाइस कीवी और डालेंगे इसके अंदर नमक डालेंगे इसकें अंदर हाफी दीश्पून अल्दी डालेंगे हाफ़ टीश्पून में नमक डालेंगे पिसको भूनेंगे आप तेल के अंदर कि नमक डालें इसमें हाफ टी स्पून कोटर टी स्पून हल्दी डालेंगे तीन टीमाटर ने बारिक चॉप की वे गोडालेंगे बहुत मज़े के बनेगा यह गोबी गोष्ट कड़ाय स्टाइल में इसका टेस्ट भी डिफरेंट होगा गोबी गोष्ट हमने वैसे भी डाली रेसीपी दूसरे स्टाइल से यह लहसन अदर आग और हरीमिर्च का पेस्ट इडालें इसके अंदर वन टेबिल स्पून यह तीन टेमाटर ने बारी किये और यह डाल दी आमने इसके अंदर आदा ग्लास पानी डालेंगे और भख देंगे ताकि गोष्ट टेमाटर और प् पानी दाले दो यह ग्लास पिस्से पानी अ श्रफ मिर्च डालेंगे ए और टीस्पून गर्श स्रेज के अंदर हरीमिर्चे ड़ी जालेंगे और उसके इन्दर इन गोष्ट डालेंगे पानी इसल पानी के इंदर répond गल यह ने में चारे बारिक कवाहरी मिर्चे लालेंगे इसका डिफ्रेंट सा टेस्ट आएगा बिल्कुल अलग स्टाइल से कड़ाई स्टाइल में इसका टेस्ट आएगा गोबी गोश्ट का बहुत मज़ेगा बनेगा यह इसको भून लेंगे हाफ के जर अपास गोबी है और डालेंगे इसके अंदर इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह मिक्स करनेंगे बार म choosing यह जहाँ आदा काल डाल देंगे पर जब गल लेगे तो हमस्में पूर टीवी कालीमिश दालेंगे वन टीषपूल काली मिचे लाल दी 1 teaspoon बून लेंगे को भी हमारी गल गई है इसको भून लेंगे भूनने कि बार रदनिय और पिसा गरमसार लालेंगे इसका पानी खुश्क हो देगा फिर इसमें गरमसार और दणीय डालेंगे और इसको डेश आउट कर लेंगे यह पानी खुश्क हो गया है अधरी डालें इसके अंदर गड़ा ने ओंग तीन से चार टेवल स्पून गरम अधाध पिसावा यह पिसावा गरम असार डाल दिया हमने इसके अंदर यह हमारी रेस्पे तैयार हो गई है कडाई स्टाइल गोबी गोश यह आपसे कल अब देश सकते हैं अगर आपको मेरे र और सब्सक्राइब किजिए और सब्सक्राइब किजिए अल्लाहाफिज